प्यारे प्यारे दोस्तों, आज हम पढ़ रहे हैं हमारी वर्कशीट नंबर 55 English की। हम्म, हमारे पास पोयम है इस बारी, देखिए क्या पोयम है। He is learning well behind his desperate eyes, the epistemology of loss, how to stand up, knowing what every man must one day know and most know many days how to stand up. देखिए ये पोयम है, पोयम है, उसमें क्या है कि बच्चा जो है सीख रहा है कुछ लर्न लर्न करना वो सीख रहा है अपनी डिस्परेट आंखों से। उसकी आंखों में क्या है डिस्प्रेशन, यानी कि बहुत ज़्यादा लॉस का दिख रहा है कि कुछ उसने खो दिया है और वो सीख रहा है कि अब मैं खोने के बाद ही अब मैं कुछ सीखने जा रहा हूँ। The epistemology of loss, खोने के बाद वो अपने आप को खुद को ज्ञान दे रहा है कि आखिर मैं कैसे अब खुद स्टैंड अप हूँ, कैसे अपने पैरों पे खड़ा हूँ। Knowing what every man must one day know, जानता है कि हर कि एक ना एक दिन मतलब हर इंसान को जानना पड़ता है कि आखिर कैसे उसे आगे बढ़ना है। And most know many days, और कुछ लोग कुछ ही दिनों में जान जाते हैं कि कैसे हमें स्टैंड अप होना है। He sense first responsibility in the world of possession, people will take balls. उसने जाना कि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अब कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके ऊपर कुछ उत्तरदायित्व आ गया है in a world of possession. जो ये दुनिया है पोजीशन वाली, लोग सिर्फ उससे लेते जाएंगे। People will take balls, balls will be lost always little boy. यहाँ पर क्या है कि एक बॉय है जो कि अपनी बुक, अपनी जो बॉल है वो खो चुका है और वो बहुत ही ज़्यादा उदास है और वो सोच रहा है कि आखिर मेरी बुक जो बॉल है वो खो गई है, अब मुझे कभी बॉल नहीं मिल के मिलेगी। क्यों नहीं मिली? क्योंकि वो एक छोटा बच्चा था, वो धीरे धीरे बड़ा होते जा रहा है और उसकी गेंद अब उससे छीन ली गई है कि अब तुम बड़े हो गए, अब तुम्हें खेलना नहीं है, अब तुम्हें अपनी जिम्मेदारियों के ऊपर नज़र डालनी है कि अब तुम्हें आगे बढ़ना है। ठीक है, तो in the world of possession जो उसकी बॉल जो है उसे लोग ले लिए हैं और बॉल हमेशा खोती जाती है छोटे बच्चों की, और कोई फिर कोई भी इंसान उसे वापस वो बॉल लाके नहीं देता है। मनी एक्सटर्नल, मनी जो है अब क्या है, बाहरी चीज़ हो गई है। यानी ये जो पोयम है उसमें आपको बताया गया है कि कैसे जो छोटा बच्चा है या कोई भी बच्चा जिसने अपना बाल्यावस्था, अपना चाइल्डहुड खो दिया है, अब वो अपने किशोर अवस्था यानी कि अब वो धीरे धीरे बड़ा हो गया, उसके ऊपर जिम्मेदारी डाली जा रही है कि तुम बड़े हो गए हो, अब तुम पढ़ाई लिखाई करना और तुम बाकी सारी चीज़ें करना स्टार्ट कर दो, अपनी जो खेलने कूदने वाली जो चीज़ें हैं अब उसे छोड़ दो। ठीक है, तो पहला आपको बता रहा है कि फर्स्ट जो है money is external, here is used by the poet to convey. जो मनी एक्सटर्नल है यहाँ पे पोएट ने क्या बताना चाहा है, meaning of loss, meaning playing cricket well, use of Paytm है या फिर डी करेंसी ऑफ इन हैंड। तो इसका आंसर आपका क्या है कि मनी जो है बाहरी चीज़ है, अब उसे अब अपनी बॉल जो है दोबारा नहीं मिल पाएगी। तो इसमें क्या पोएट कहना चाहता है, तो इसका आंसर है आपका first meaning of loss. Okay, मीनिंग ऑफ लॉस है। सेकेंड देखते हैं आपका, the poet uses self first responsibility is to refers to. Poet बता रहा है कि कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आ गई है उससे खुद सेंस किया है, तो वो कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? The growth of the boy, the boy taking care of his position, a sense of achievement या फिर अ सेंस ऑफ एडवेंचर। तो इसका आंसर आपका A, the growth of the boy. Boy जो है बड़ा हो गया है और धीरे धीरे समझना चाहिए कि आखिर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके ऊपर आ गई है, अब वो गेंद खेलना आप वो बॉल से नहीं खेल सकता। थर्ड है the word epistemology does not have the meaning similar to. Epistemology का मतलब होता है कुछ लॉजिकल सोचना, ठीक है। तो यहाँ पे जब थिंकिंग लॉजिकल है, thinking of, uh, theory of logic और मेटाफिजिकल फिलोसफी है, ये सब क्या है एपिस्टेमोलॉजी वर्ड के लिए जो-, जुड़े जाते हैं, यानी कि खुद को ज्ञान मिलना, खुद को नॉलेज मिलना कि अब हमें क्या करना है। और लास्ट है आपका फंक्शन ऑफ स्टेम। तो फंक्शन ऑफ स्टेम नहीं होगा, इसका कौन सा, इसका मतलब कि आंसर जो है डज नॉट सिमिलर मीनिंग तो है आपका है D, function of stem. Okay, D है आपका फंक्शन ऑफ स्टेम। देन आपका है फोर्थ है transparent epitome, epithet is the poetic device use in phrase. Transparent epithet का मतलब होता है कुछ चीज को किसी दूसरे तरीके से दिखाना, ठीक है। जैसे कि मेरे को बुरा लग रहा है तो मेरे चेहरे पे शक्ल पे वो दिखेगा कि हाँ मेरे को बुरा लग रहा है, तो वही फीलिंग जो है उसी को ट्रांसफर एपिथेट कहते हैं। तो फर्स्ट है इसका desperate eyes, B money is external, C world of position और D balls will be lost. तो इसमें कौन सा है जिसमें पोएटिक डिवाइस पोएट ने यूज किया जिसमें ट्रांसपेरेंट एपिथेट है, तो इसमें है आपका फर्स्ट आंसर जो ए वाला है डिस्परेट आईज। डिस्परेट आई है उसके वो क्या करना था, लर्न, याद करना सीख रहा है कि अब मेरे को याद करना, वो सैड है, बहुत ही उदास है, अब वो उसकी आंखों से उसे दिख रहा है कि कि वो बहुत ज्यादा क्या है, उदास है। तो यहीं पे इसका है ट्रांसपेरेंट एपिथेट। ओके, फिफ्थ है the word that does not indicate the hopeless situation impossible to deal with. यहाँ पे आपको वर्ड दिया हुआ है कि आप आखिर ऐसा कौन सा वर्ड है जो होपलेस सिचुएशन से मिलता नहीं है, तो डेस्परेट, कंपोज, एंग्यूस्ड और फॉरलॉन। तो इसका आपका आंसर है बी, कंपोज्ड। ठीक है, बाकी तीनों का मतलब ये होपलेस से जुड़ा हुआ है। तो आपका ये आपके सारे आंसर्स है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और भी ऐसी प्यारी प्यारी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.